Hello friends, welcome to my channel My Unique Academy. Friends, मैं आपको पढ़ा रहा था English Grammar और मैंने आपको शुरू में बताया था फ्रॉम बेसिक टू एडवांस में पढ़ाऊँगा। और ये जो पढ़ा रहा हूँ ये सभी कंपटीशन एग्ज़ाम के लिए उपयोगी है, चाहे आप किसी भी कंपटीशन एग्ज़ाम की तैयारी क्यों ना कर रहे हो, जहाँ कहीं भी English से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो आप पढ़ सकते हैं। ओके, जैसे SSC CGL, CHSL, banking, NDA, इन सभी एग्ज़ाम्स के लिए सामान्य रूप से ये जो क्लासेस हैं उपयोगी रहेंगी और आप इसको पढ़ सकते हैं। और नोट्स भी आपको प्रोवाइड कराया जाएगा, मैं बताऊंगा आपको कैसे और कहाँ नोट्स मिलेगा। ओके, जब नोट्स बन जाएगा, तैयार हो जाएगा तो मैं आपको ज़रूर बताऊंगा, नोट्स आपको मिल जाएगा। तो फ़िलहाल मैं आपको पढ़ा रहा था सिंटैक्स। सिंटैक्स में मैंने कई टॉपिक पढ़ा दिए हैं, तो वीडियो बन चुकी हैं, उनको आप देख लीजिए। सीक्वेंस से वीडियोस को देखेंगे तो आपको बेहतर ढंग से समझ में आएगा। चलिए देखते हैं आज हमारा कौन सा टॉपिक है और समझना है ध्यान से, चाहे जो भी टॉपिक हो। तो आज हमारा टॉपिक है the separators and the verb. Separators क्या है और उसके साथ कौन सा वर्ब यूज़ किया जाता है, यानी सिंगुलर या प्लूरल, यही चीज़ मैं आपको पढ़ा रहा हूँ। तो सेपरेटर्स क्या है, चलिए मैं देख आपको बताता हूँ, दिखाता हूँ। ओके, वैसे मैं बताऊँगा तो आपको समझ में नहीं आएगा, लेकिन आप इतना समझ लीजिए, सेपरेट मीन्स होता है किसी चीज़ को अलग करना, यानी कि सेपरेटर्स वो चीज़ है, वो वर्ड है जो दो या दो से अधिक चीज़ों को अलग करता है। अब चलिए देखते हैं वो सेपरेटर्स कौन-कौन से हैं और क्या हैं। द सेपरेटर्स एंड वर्ब, तो हम पहले जान लेते हैं सेपरेटर्स। मैंने बताया आपको कि अलग करने वाले। तो देखिए यहाँ पर सेपरेटर्स के रूप में चार हैं, चार वर्ड हैं। एक तो है और, एक है नॉर, एक है आइदर और, और एक है नाइदर नॉर। देखिए आइदर और एक साथ रहेंगे, नाइदर नॉर एक साथ रहेंगे, जबकि और अलग, नॉर अलग। ओके, ये कुल मिलाकर चार हैं। तो इसमें तीन चार पॉइंट हैं, मैं उनको डिस्कस करूंगा। सभी पॉइंट जो हैं either or, neither nor, or nor, इसी से संबंधित है, इसी से रिलेटेड है। और ये टॉपिक थोड़ा सा कठिन है, मैं पहले बता देता हूँ, डिफ़िकल्ट है, इसको आपको समझना पड़ेगा, हल्के में नहीं लेना है, नहीं तो आप चूक कर जाएंगे। और ज़्यादातर क्वेश्चन जो हैं यहाँ से पूछे जाते हैं। पहला पॉइंट है ए, यदि और, नॉर, आइदर और, नाइदर नॉर के द्वारा दो या दो से अधिक सिंगुलर नाउन्स या थर्ड पर्सन के सिंगुलर प्रोनाउंस को अलग यानी सेपरेट किया जाए तो वर्ब सिंगुलर होता है। अब इसको आपको समझना है बहुत बारीकी से।
अब ये तो आप जान गए कि किसको अलग किया जाएगा, किसको, सिंगुलर नाउन्स को, यानी नाउन होनी चाहिए और सिंगुलर हो, यानी जैसे बॉय, बॉय नाउन भी है, सिंगुलर है, बुक, पेन, ये सब सिंगुलर नाउन है, जबकि पेन्स प्लूरल है, तो हमें पेन्स, बुक्स, बॉयज़ नहीं कहना है, सिंगुलर, सिंगुलर नाउन्स कह रहा है, यानी कि पेन, बुक, बॉय, मैन, या फिर थर्ड पर्सन के सिंगुलर प्रोनाउन। अब देखिए थर्ड पर्सन के कौन-कौन से प्रोनाउन होते हैं। थर्ड पर्सन के प्रोनाउन होते हैं ही, सी, इट, दे। तो दे को हमको नहीं लेना है क्योंकि दे प्लूरल है, वो कह रहा है थर्ड पर्सन सिंगुलर प्रोनाउन, तो ही, सी, इट। और बेसिकली यहाँ पर हम बात करेंगे ही और सी की। अब आपको समझ में आ गया क्या क्या होता है। तो सिंगुलर नाउन जैसे बॉय, पेन, बुक, मैन, या फिर थर्ड पर्सन के सिंगुलर प्रोनाउन जैसे ही, सी, इट आदि को जब और, नॉर या आइदर और, नाइदर नॉर के द्वारा अलग किया जाए तो वर्ब हमेशा कौन सी रहेगी, सिंगुलर रहेगी। अब यहाँ सेंटेंस देखिए, एग्जाम्पल देखिए, तब समझ में आएगा। जैसे neither beauty nor duty is an armour against death. आपको यहाँ पर मीनिंग से कोई लेना देना नहीं, कंपटीशन में आप मीनिंग ना मत देखिए, ओके, मीनिंग ना निकालने में लग जाइए, बस आपको अपना जो कॉन्सेप्ट है उसको देखना है और करेक्शन कर देना है। Neither beauty nor duty is an armour against death. तो देखिए नाइदर और नॉर के द्वारा दो नाउन को अलग किया गया है। नाउन कौन कौन से हैं, ब्यूटी और ड्यूटी, दोनों सिंगुलर हैं, इसलिए हमने वर्ब सिंगुलर यूज़ कर दिया। तो पहला सेंटेंस आपको समझ में आया। दूसरा है आइदर रेन और storm is to come. Either और के द्वारा दो सब्जेक्ट अलग किए गए हैं, यानी दो नाउन अलग किए गए हैं, रेन और स्टॉर्म, दोनों सिंगुलर थे इसलिए हमने इसका यूज़ कर दिया। अगर यहाँ पर आर का यूज़ करते तो गलत हो जाते, क्योंकि जब दो सिंगुलर नाउन या प्रोनाउन आइदर और नाइदर नॉर और नॉर के द्वारा अलग किए जाते हैं तो वर्ब हमेशा सिंगुलर होती है। इसी प्रकार तीसरा सेंटेंस है neither he nor she is here. तो नाइदर नॉर के द्वारा अलग किए गए हैं ही और शी, और वर्ब हमने इज यूज़ किया। क्यों? क्योंकि ये थर्ड पर्सन के सिंगुलर प्रोनाउन है, थर्ड पर्सन सिंगुलर प्रोनाउन है, इसलिए हमने इज यूज़ किया। ओके, वर्ब सिंगुलर है। तो देखिए इसको बहुत लोग नीदर और ईदर बोलते हैं, लेकिन मैं इसको नाइदर आइदर बोलता हूँ, क्योंकि ऑक्सफोर्ड की डिक्शनरी आप देखेंगे तो उसमें दोनों, ये जो दोनों प्रोनाउंसिएशन उनको सही माना गया है। मतलब आप चाहे तो नाइदर नॉर बोल दीजिए, आइदर और बोल दीजिए, या नीदर नॉर ईदर और, दोनों प्रोनाउंसिएशन सही हैं, बस बोलने का अपना तरीका होना चाहिए, जो आपको इजी लगे वो बोलिए। ऐसे चौथा सेंटेंस है neither the letter nor the writer was in any degree interesting. Sentence के मीनिंग से आपको कुछ लेना देना नहीं है, बट आपको अपना कॉन्सेप्ट ध्यान देना है।
नाइदर द लेटर, तो लेटर क्या है? नाउन, नॉर द राइटर, और राइटर नाउन है, दो नाउन मिल गए आपको, दोनों सिंगुलर हैं और दोनों नाइदर नॉर के द्वारा अलग हैं, इसलिए हमने वर्ब वॉज यूज़ किया, ना कि वर। तो आपको समझ में आ गया होगा कि सेपरेटर्स का क्या काम है, अलग करना। और ये पहला था, ध्यान रखिए, और नॉर, आइदर और, नाइदर नॉर, जब दो या दो से अधिक सिंगुलर नाउन या थर्ड पर्सन के सिंगुलर प्रोनाउन को अलग करते हैं तो वर्ब सिंगुलर आती है। अभी आगे बहुत कुछ इसमें आपको देखने को मिलेगा। तो अब देखिए बी वाला, यदि प्लूरल नाउन्स या प्रोनाउंस को और, नॉर, आइदर और, नाइदर नॉर के द्वारा अलग किया जाए तो वर्ब प्लूरल होता है। फर्स्ट वाले में मैंने बताया सिंगुलर नाउन या थर्ड पर्सन सिंगुलर प्रोनाउन को अलग किया जाए, जबकि यहाँ क्या है, प्लूरल नाउन या प्लूरल प्रोनाउन को अलग किया जाए। ओके, ध्यान दीजिए, यहाँ भी और, nor, either or, neither nor के द्वारा अलग किए जा रहे हैं, लेकिन नाउन कैसे हैं, सिंगुलर नहीं प्लूरल हैं। ओके, प्लूरल नाउन या प्रोनाउन है तो वर्ब कैसा रहेगा, प्लूरल। एग्जाम्पल देखिए, neither man nor women have come, तो मैन भी प्लूरल है, वुमेन भी प्लूरल है, और नाइदर नॉर के द्वारा अलग किए जाते हैं, यानी कि प्लूरल नाउन अलग किए गए हैं, तो इसलिए हैव आया है, ना कि हैज़। अगर हम यहाँ पर हैज़ लिख दें तो गलत हो जाएगा। दूसरा सेंटेंस, आइदर यू और we have to do it, तो दोनों प्लूरल हैं, दोनों प्रोनाउन प्लूरल हैं, यू भी प्लूरल और वी भी प्लूरल, तो इसलिए हमने हैव का यूज़ किया, दोनों आइदर और के द्वारा अलग हैं। Neither we nor they are to blame, neither nor के द्वारा दो प्रोनाउन अलग किए गए हैं, वी और दे। वी और दे दोनों प्रोनाउन प्लूरल हैं, इसलिए हमने यहाँ पर प्लूरल वर्ब का यूज़ किया, आर का यूज़ किया। अगर हम इज़ का यूज़ करते तो हम गलत हो जाते। तो ये चीज़ ध्यान में रखिए, यदि प्लूरल नाउन्स या प्रोनाउंस को or nor, either nor, either or, neither nor के द्वारा अलग किया जाता है तो वर्ब प्लूरल रहता है। और अगर यही सिंगुलर होते, अगर सिंगुलर नाउन या सिंगुलर प्रोनाउन को अलग किया जाता तो वर्ब सिंगुलर रहता। मैंने आपको फर्स्ट पॉइंट में बताया है। अब ये जो थर्ड पॉइंट है ना, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और समझने वाला पॉइंट है, मतलब इस पर मैं थोड़ा सा समय दूंगा आपको समझाने में, और ध्यान से समझना। यहाँ पर दो पॉइंट हैं, एक ही पॉइंट में दो पॉइंट समाहित है। देखिए अभी आप तक दोनों पॉइंट समझ गए होंगे, ए और बी, और ये सी वाला भी समझिए आराम से।
यदि भिन्न भिन्न पर्सन्स के नाउन प्रोनाउंस को, भिन्न भिन्न पर्सन्स यानी third person, first person, second person, तो पहले तो आप यही समझ लीजिए कि first person, third person, second person इस कौन से नाउन प्रोनाउन होते हैं। तो देखिए फर्स्ट पर्सन में आई वी आता है, आई बी मतलब अपने लिए। सेकंड पर्सन में यू आता है और थर्ड पर्सन में he she it they, okay, ये आते हैं। तो वही कह रहा है यदि भिन्न भिन्न पर्सन्स के नाउन्स प्रोनाउंस को और नॉर, आइदर और नाइदर नॉर के द्वारा अलग किया जाए तो वाक्य में पहले सेकंड पर्सन का प्रोनाउन आता है, फिर उसके बाद थर्ड पर्सन का प्रोनाउन, फिर यानी अंत में फर्स्ट पर्सन का प्रोनाउन आता है। और वर्ब अपने नज़दीक आने वाले नाउन या प्रोनाउन के अनुसार होता है। यानी दो तीन एक फार्मूला, दो तीन एक, यानी सबसे पहले मान लीजिए कोई सेंटेंस दिया हुआ है, बहुत बड़ा सेंटेंस है, उसमें थर्ड पर्सन भी है, फर्स्ट पर्सन भी है, सेकंड पर्सन भी है, मतलब सभी पर्सन के प्रोनाउन हैं। तो सबसे पहले तो आपको ये ध्यान देना है कि कौन सा प्रोनाउन पहले आएगा। तो सबसे पहले सेकंड पर्सन आएगा, यानी यू, अगर यू है तो सबसे पहले आएगा, फिर थर्ड पर्सन के प्रोनाउन आएंगे जैसे ही, सी, इट, दे, फिर लास्ट में आई आएगा यानी कि फर्स्ट पर्सन का प्रोनाउन। ये तो आप कंफर्म कर लेंगे कि कौन कहाँ पर आएगा। अब बात है वर्ब कौन सा यूज़ करें, किसके अनुसार। तो वर्ब अपने सबसे नज़दीक आने वाले नाउन प्रोनाउन के अनुसार होता है, यानी वर्ब के नज़दीक जो प्रोनाउन होगा वर्ब उसी के अनुसार आएगा। ओके, तो अब यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल दिए हुए हैं। देखिए आइदर ही और I am guilty. देखिए आइदर और के द्वारा दो प्रोनाउन अलग किए गए हैं, ही और आई, ये दो प्रोनाउन हैं, इनको अलग किया गया है आइदर और के द्वारा। तो देखिए मैंने बताया था पहले आपको देखना है कि टू थ्री वन के फार्मूले के अंतर्गत क्या ये सही है कि नहीं। तो देखिए टू थ्री वन यानी कि ही क्या है, थर्ड पर्सन है, और आई क्या है, फर्स्ट पर्सन। तो इसमें सेकंड पर्सन था नहीं, इसलिए सबसे पहले तीसरा आया है यानी थर्ड पर्सन, फिर पहला आया यानी कि फर्स्ट पर्सन। थ्री वन, थ्री वन का फार-, फार्मूला यहाँ पर काम कर रहा है। ओके, यानी ये सेंटेंस का स्ट्रक्चर सही है, आइदर ही और आई। अगर आई पहले कर देते, ही बाद में कर देते तो गलत हो जाता, क्योंकि मैंने बताया third person he she it they first person के पहले आता है। फार्मूला आप देख लीजिए लिखा हुआ है। तो यानी स्ट्रक्चर सही। अब हमें यूज़ करना है वर्ब, कि वर्ब किसके अनुसार आएगा। तो वर्ब मैंने बताया अपने सबसे पास वाले प्रोनाउन के अनुसार आएगा। तो वर्ब के पास में कौन सा प्रोनाउन है, आई, क्योंकि ही तो दूर है, आई पास में है, इसलिए हमने यहाँ पर एम का यूज़ कर दिया। ओके, आइदर ही और I am guilty.
फिर इसी प्रकार दूसरा सेंटेंस है neither you nor he is guilty. तो नाइदर नॉर के द्वारा दो प्रोनाउन अलग किए गए, यू और ही। यू है सेकंड, ही है थर्ड। तो देखिए सेकंड थर्ड यानी दो तीन, यानी कि ये जो स्ट्रक्चर है सही है। अगर तीन पहले आ जाता है यानी ही पहले आ जाता है, यू बाद में हो जाता है तो गलत हो जाता है, लेकिन ऐसा नहीं है, यू पहले है सेकंड पर्सन और ही यानी थर्ड पर्सन बाद में है, यानी स्ट्रक्चर सही है। अब हमें वर्ब का यूज़ करना है, तो वर्ब मैंने बताया कि अपने प्रोनाउन यानी जो पास में प्रोनाउन रहेगा उसी के अनुसार आएगा। तो इज़ के सबसे पास में ही है इसलिए इज़ आया, ही के साथ में इज़ का यूज़ करते हैं इसलिए हमने इज़ का यूज़ कर दिया। अगर यू के पास में वर्ब होता तो हम आर का यूज़ करते, लेकिन वर्ब किसके पास में है, ही के, यानी ही के अधिक निकट है, इसलिए हमने इज़ का यूज़ किया। तो neither you nor he is guilty. ऐसे और देख लीजिए, neither you nor I am guilty, तो आई के साथ एम आया है क्योंकि पास में है, और यू आई तो देख लीजिए दो तीन है नहीं तो दो के बाद एक आएगा, तो यानी सेकंड पर्सन के बाद फर्स्ट पर्सन आया, बिल्कुल सही है। अब ये देखिए चौथा, इज़ ही और I to blame, is he और आई टू ब्लेम, तो और के द्वारा दो प्रोनाउन जुड़े हुए हैं, ही और आई। तो सबसे पहले स्ट्रक्चर आप देख लीजिए, थ्री वन है, बिल्कुल सही है क्योंकि थ्री वन होना चाहिए, थर्ड पर्सन फिर फर्स्ट पर्सन है। अब देखिए इज़ आया है ही के अनुसार क्योंकि ही पास में है, अगर आई के बाद आता तो एम हो जाता वर्ब, लेकिन चूंकि ही के पास में है इसलिए इज़ आया। ऐसे देख लीजिए आर यू और ही it blame, ये सॉरी यहाँ पर क्या होगा, हम्म, हाँ टू होगा, सॉरी सॉरी ये टी आई जहाँ लिखा है टू होगा, आर यू और ही टू ब्लेम। ओके, तो यहाँ पर देखिए यू पहले आया यानी सेकंड पर्सन पहले है, ही बाद में यानी थर्ड पर्सन। फिर वर्ब का अगर हम देखें तो आर है जो कि यू के पास में है, इसलिए हमने यहाँ पर आर यूज़ किया। अगर ही के पास में होता वर्ब तो is use कर देते, जैसा कि आप देख लीजिए दूसरा सेंटेंस वहाँ पर ही के पास में है वर्ब, इसलिए हमने is use किया। ऐसे छठा सेंटेंस है आर यू और आई टू ब्लेम। ओके, यहाँ यू और आई है यानी कि दो और एक, सेकंड पर्सन फर्स्ट पर्सन, तो पहले सेकंड पर्सन फिर बाद में फर्स्ट पर्सन आया। वर्ब की बात करें तो यू के अनुसार आया क्योंकि you verb के पास में है। सब एक ही चीज़ है, ये थोड़ा दो चीज़ें समझना है, एक तो आपको स्ट्रक्चर देखना है कि second person third person first person आ रहा है सीक्वेंस से, फिर आपको वर्ब का यूज़ कर देना है। तो वर्ब का यूज़ कैसे करना है, आपको प्रोनाउन देखना है, जो प्रोनाउन वर्ब के सबसे पास में रहेगा उसी के अनुसार यूज़ कर देना है। अब ये देखिए डी पॉइंट है, ये भी थोड़ा इंपॉर्टेंट है। यदि भिन्न भिन्न नंबर के, नंबर मतलब सिंगुलर प्लूरल, मान लीजिए सिंगुलर भी है प्लूरल भी है, दोनों है, तो देखिए यदि भिन्न भिन्न नंबर के नाउन्स प्रोनाउंस को और नॉर आइदर और नाइदर नॉर के द्वारा अलग किया जाए तो अंत में प्लूरल यानी नाउन या प्रोनाउन को रखा जाता है जो प्लूरल होते हैं, और वर्ब अपने नज़दीक आने वाले नाउन प्रोनाउन के अनुसार होता है। समझ लीजिए, मान लीजिए कोई सेंटेंस दिया हुआ है, उसमें सिंगुलर नाउन या प्रोनाउन है और प्लूरल नाउन या प्रोनाउन है, तो सबसे पहले सिंगुलर नाउन को रखना है, सबसे पहले सिंगुलर नाउन या प्रोनाउन को यूज़ करना है, फिर बाद में प्लूरल वाले वाले को रखना है, और वर्ब अपने नज़दीक वाले नाउन या प्रोनाउन के अनुसार आएगा, जो कि तीसरे वाले पॉइंट में मैंने आपको बताया कि नज़दीक वाला। ओके, इसमें एक चीज़ ध्यान यही देना है कि इसमें सिंगुलर प्लूरल दोनों रहेंगे, पहले सिंगुलर नाउन या प्रोनाउन को यूज़ करेंगे सेंटेंस में, फिर प्लूरल को। जैसे पहला सेंटेंस है neither the son nor the parents are to blame, तो पहले ये देखिए नाइदर और नॉर के द्वारा अलग हैं दो नाउन, कौन कौन से नाउन, सन और पेरेंट, दो नाउन हैं जो नॉर और नाइदर यानी नाइदर नॉर के द्वारा अलग हैं। अब हमें देखना है कि पहले सिंगुलर आया है कि पहले प्लूरल, तो देखिए द सन यानी सन सिंगुलर है, पहले आया है, मैंने बताया था पहले आना चाहिए, और पेरेंट्स प्लूरल है, ये नाउन प्लूरल है इसलिए बाद में आया है। लेकिन वर्ब किसके अनुसार आएगी, जो पास में होगा, जो नाउन या प्रोनाउन वर्ब के पास में होगा वर्ब उसी के अनुसार आएगी। तो यहाँ पर आर पेरेंट्स के अनुसार आया है जो कि बिल्कुल सही है। आइदर ही और they are to blame, either और के द्वारा दो, दो प्रोनाउन अलग किए गए हैं, ही और दे। ही सिंगुलर है पहले आया, दे प्लूरल है बाद में आया। आर का यूज़ किया दे के अनुसार क्योंकि दे पास में है। ओके, आप इस तरह से जल्दी जल्दी इसको समझ लीजिए। ऐसे समझाने की ज़रूरत है नहीं क्योंकि एक दो सेंटेंस मैंने समझा दिया तो सब वैसे हैं। Neither she nor they are to blame, यहाँ भी देखिए सी सिंगुलर है इसलिए पहले आ गई यानी प्रोनाउन, और दे प्लूरल है इसलिए बाद में आया। आर का यूज़ किया क्यों, क्योंकि दे पास में है। He sorry is he और दे टू ब्लेम, अब यहाँ देखिए दो सेंटेंस सॉरी दो जो प्रोनाउन है अलग किए जाते हैं और के द्वारा, ही और दे, ये दो अलग किए जाते हैं। ही है सिंगुलर पहले आ गया ठीक है सेंटेंस में, दे बाद में आया बिल्कुल सही है, लेकिन वर्ब का यूज़ करना पड़ा हमें, तो हमने देखा ही के पास में है वर्ब इसलिए इज़ का यूज़ कर दिया। अगर दे के पास में वर्ब होता तो आर का यूज़ करते क्योंकि दे प्लूरल तो वर्ब प्लूरल, ही सिंगुलर तो is singular. ऐसे ही है is the son और his parents to blame, to blame, तो देखिए सन और पेरेंट्स दोनों अलग किए गए हैं आर के द्वारा, फिर हमने सन को देख करके इज़ का यूज़ किया क्योंकि सन सिंगुलर है और वर्ब के पास में है इसलिए हमने सिंगुलर वर्ब का यूज़ कर दिया। तो ये चार पॉइंट मैंने आपको बताए, ए बी सी डी बहुत ज़रूरी है। और अब कुछ एक्सरसाइज हैं जो आप देख लीजिए और इनको करना।
ये कुछ एक्सरसाइज हैं। पहला है यानी ए है करेक्ट द फॉलोइंग सेंटेंस, यानी इन सेंटेंस को आपको करेक्ट करना है। यहाँ पर वर्ब की गलती है, सिंगुलर प्लूरल हो गया है उल्टा सीधा, तो आपको पूरा पढ़ के और ध्यान से इसको जहाँ सिंगुलर आना चाहिए वर्ब वहाँ पर सिंगुलर यूज़ करना है, जहाँ पर प्लूरल आना चाहिए वहाँ पर प्लूरल यूज़ करना है। और जो सीक्वेंस है यानी कि सिंगुलर पहले आना चाहिए प्लूरल बाद में, ये सब भी आपको देखना है। और टू थ्री वन का फार्मूला मैंने बताया था वो भी इसमें देखना है। ओके, और फिर अगर हम बात करें तो ये जो दूसरा पॉइंट है fill in the blanks with suitable verbs, यहाँ पर आपको सही वर्ब यूज़ करना है, सिंगुलर प्लूरल जो भी वर्ब आएगी वो यूज़ कर देना है। ओके, तो बस वही चीज़ है। अगर आपने रूल को यानी कि कॉन्सेप्ट को सही से समझा तो ये सारी जो एक्सरसाइज है आराम से हो जाएंगी। और अगर ये वीडियो आपको पसंद आता है तो इसको लाइक शेयर ज़रूर करना अपने दोस्तों में, और हमारे चैनल पर अगर आप पहली बार आएँ तो सब्सक्राइब करके रखना, ताकि जैसे ही मैं कोई नई वीडियोस डालूँ आपको तुरंत उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। और कमेंट करना अगर अच्छा लगा या बुरा लगा, मतलब कुछ गलती हुई, कुछ मिस्टेक हुआ, तो अपनी बात ज़रूर रखना कमेंट बॉक्स में, ताकि मैं समझूँ कि क्या कमी है। ओके।